और इस वक्त की अहम खबर आपको बता दें, संसदीय समितियों में उपराष्ट्रपति के निजी स्टाफ की नियुक्ति को लेकर विवाद हो गया है। यहाँ पर 20 संसदीय समितियों में 12 कर्मचारियों की नियुक्ति का मामला है। संसदीय समिति की कार्यवाही आपको बता दें गुप्त होती है। संसदीय समिति में संयुक्त सचिव स्तर का अधिकारी होता है। राज्यसभा के महासचिव को रिपोर्ट करते हैं ये अधिकारी। महासचिव संसदीय समितियों की कार्यवाहियों को रिपोर्ट देते हैं। तो यहाँ पर उपराष्ट्रपति का जो फैसला है उसको लेकर यहाँ विवाद खड़ा हो गया है। विपक्ष ने भी इस मुद्दे को उठाया है और निजी कर्मचारियों की नियुक्ति को कामकाज में सीधे दखल माना है। और इस वक्त हमारे वरिष्ठ सहयोगी अखिलेश शर्मा हमारे साथ जुड़ रहे हैं इस पर ज्यादा जानकारियों के साथ। अखिलेश जी, अभी तक की रवायत इस मामले में क्या रही है? निजी स्टाफ की नियुक्ति सीधे तौर पर क्या दखलंदाजी और निष्पक्षता से समझौते के तौर पर देखी जा रही है?
बिल्कुल, विपक्ष इसको इसी तौर पर देख रहा है। विपक्ष का स्पष्ट तौर पर यह कहना है कि संसदीय समितियाँ जो कि स्वतंत्र होती हैं, जो सीधे संसद के लिए जवाबदेह होती हैं, और अभी तक कभी इस तरह की मिसाल नहीं रही है कि जब जो सदन के सभापति हैं उनके निजी स्टाफ को इन संसदीय समितियों में नियुक्त किया जाए। हमेशा ये होता है कि लोकसभा सचिवालय, राज्यसभा सचिवालय के जो कर्मचारी होते हैं उन्हें ही इन संसदीय समितियों में नियुक्त किया जाता है। लेकिन ये पहली बार है कि जब उपराष्ट्रपति ने अपने जो निजी स्टाफ हैं, जिनमें कि उनके ओएसडी हैं, उनके प्राइवेट सेक्रेटरी हैं, उनके और भी जो अन्य इस तरह के कर्मचारी हैं, उन्हें इन संसदीय समितियों में नियुक्त कर दिया है। आपको बताएँ कि कुल 24 संसदीय समितियाँ होती हैं, जिनमें कि जो आठ समितियाँ हैं वो राज्यसभा की होती हैं और इन्हीं आठ समितियों में राज्यसभा के सभापति की ओर से अपने निजी स्टाफ को रख दिया गया है। हालाँकि बाद में जब विवाद हुआ तो ये सफाई दी गई उपराष्ट्रपति सचिवालय की ओर से कि इसमें जो नियुक्ति की गई थी इसके सुझाव संसदीय समितियों के अध्यक्ष की ओर से ही आए थे, जिसके बाद ये फैसला किया गया। लेकिन जयराम रमेश कांग्रेस के जो नेता हैं वो खुद एक कमेटी के चेयरमैन हैं। उन्होंने ट्वीट करके कहा है कि वो खुद एक कमेटी के अध्यक्ष हैं और उनसे कभी इस बारे में सलाह मशविरा नहीं किया गया। तो इसमें ये विवाद इसलिए भी उठ रहा है क्योंकि ये जो कार्रवाई होती है ये गोपनीय होती है और इसमें जो जो भी कर्मचारी काम कर रहे होते हैं वो सीधे सेक्रेटरी जनरल को रिपोर्ट करते हैं और सेक्रेटरी जनरल अगर चाहें, जरूरत पड़े तो वो समय समय पर उपराष्ट्रपति को ब्रीफ कर सकते हैं। तो फिर ऐसे में निजी स्टाफ को रखने की जरूरत क्यों महसूस हुई, इसका अभी कोई जवाब नहीं आया है।
जी
हालाँकि कल एक कार्यक्रम में उपराष्ट्रपति थे, उन्होंने खुद अपनी ओर से टिप्पणी की। उन्होंने कहा कि वो चाहते हैं कि जो ह्यूमन रिसोर्स है कमिटीज का वो अच्छा हो, आईएएस आईएफएस ऑफिसर्स की नियुक्ति की गई है, इसमें क्या गलत है, ये उन्होंने सवाल पूछा है। लेकिन फिर भी एक विवाद खड़ा हो गया क्योंकि आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ।
जी, आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ और जिस तरह से अब ये विवाद अब उठ रहा है और विपक्ष इसको मुद्दा बना रहे हैं, आपने जयराम रमेश का भी यहाँ जिक्र किया, क्या आने वाले वक्त में इस पर पुनर्विचार होने की कोई गुंजाइश लगती है?
देखिए, अगर विवाद बढ़ेगा तो निश्चित तौर पर हो सकता है कि कदम अपने पीछे खींचें, क्योंकि इस तरह की कोई, जैसे मैंने कहा कि मिसाल नहीं है।
हम्म।
और ये एक तरह से कहा जा रहा है कि दखलंदाजी है संसदीय समितियों के कामकाज में, क्योंकि अगर उपराष्ट्रपति के और सभापति के जो कर्मचारी हैं, अगर वो सीधे तौर पर सीधे तौर पर अगर इस समितियों के सदस्य रहेंगे तो वो पूरे सदन की समितियों की जो कार्यवाही की जानकारी पल पल की हो सकता है कि वो उपराष्ट्रपति को दे।
हम्म।
हालाँकि इसमें कुछ भी गलत नहीं है, क्योंकि जैसा मैंने कहा है कि अभी भी महासचिव के जरिए उपराष्ट्रपति को इस बारे में ब्रीफ किया जा सकता है, लेकिन फिर भी इसमें गोपनीयता का प्रश्न आता है। इसमें यह भी प्रश्न आता है कि क्या इन नियुक्तियों के जरिए इन समितियों के कामकाज को कहीं नियंत्रित करने का प्रयास तो नहीं किया जा रहा है। ये भी एक बड़ा सवाल है और इसीलिए ये काफी विवादास्पद कदम माना जा रहा है।
हम्म। हम्म।
और हो सकता है कि अगर विरोध तेज हो तो इसके बारे में दोबारा उनको पुनर्विचार भी करना पड़े, लेकिन अभी तक जो जानकारी मिली उसके मुताबिक इस मूव को उपराष्ट्रपति सचिवालय की ओर से डिफेंड किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि इसमें कुछ भी गलत नहीं है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया अखिलेश जी इस पूरी जानकारी के लिए। तो हमारे वरिष्ठ सहयोगी अखिलेश बता रहे थे किस तरह से संसदीय समितियों में उपराष्ट्रपति के निजी स्टाफ की नियुक्ति को लेकर विवाद हुआ है। संसदीय समितियों में आठ कर्मचारियों की नियुक्ति बीस संसदीय समितियों में हुई है और इसकी कार्यवाही दरअसल गुप्त होती है। ऐसे में निजी स्टाफ की जो नियुक्ति हुई है उसकी निष्पक्षता को लेकर, उसकी दखलंदाजी को लेकर विपक्ष अब सवाल खड़े कर रहा है।